हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज की इस वीडियो में जैसा कि आपको पता है हमारी SSC MTS 2023 previous year की सीरीज चल रही, तो आज उसी के सीक्वेंस में ये 8 सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट मैं आज आपको सॉल्व कराने जा रहा हूँ, जो कि एमटीएस एग्ज़ाम में पूछा गया है। तो आपको पता होना चाहिए कि एमटीएस एग्ज़ाम में अभी के हिसाब से सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो है क्लोज टेस्ट और वोकैब्स। सारी प्रीवियस ईयर की रिपीट हो रही है, सारी की सारी, एक भी नई वोकैब, एक भी नया क्लोज टेस्ट आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आपने अभी तक, आपका एग्ज़ाम आ गया और आपने अभी तक मॉक भी नहीं दिए हैं, प्रीवियस ईयर भी नहीं सॉल्व करे, तो इन सारी वीडियोज़ को आप ज़रूर देख कर जाए। इसकी प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दूंगा। अभी तक की मैंने एक तारीख, चार तारीख, पाँच, छः, इन सारी शिफ्टों का सॉल्यूशन मैंने अपने यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है और काफ़ी अच्छा रिस्पांस आ रहा है आप लोगों से। इस वजह से और मैं मोटिवेट हो रहा हूँ और भी वीडियोस बनाने के लिए। और आपको मैं बता दूं, ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले और इस वीडियो को आप फुल वॉच करने से पहले आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि इस चैनल पर और इस सेक्शन, इस वीडियो में स्पेशली आपको न सिर्फ सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा, बल्कि जितने भी क्वेश्चन हैं और उसके जितने ऑप्शन हैं वो सारे आपको बिल्कुल वन बाय वन करके बहुत अच्छे से समझाया जाएगा, ठीक है ना। मतलब आपको यहाँ सिर्फ 25 क्वेश्चन नहीं, यहाँ आपके हंड्रेड ऑफ क्वेश्चन तैयार होने वाले हैं। अगर आपकी वोकैब वीक है, अगर आपका idioms वीक है, अगर आपका क्लोज टेस्ट वीक है, तो आप इस चैनल को ज़रूर फॉलो करिए। आपको पता होगा कम्युनिटी पोस्ट पर अभी तक मैंने लगभग दस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन पोस्ट कर दिया है। सारे प्रीवियस ईयर को कवर कर डाला हूँ। टेलीग्राम पर भी डेली क्विजेस चल रही है और मुझे नहीं लगता कि मैं और कुछ आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ, बट जितना हो पा रहा है मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए बिना वीडियो डिले किए हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से, ठीक है ना। यहाँ पूछ रहा one who does not believe in the existence of God, one who does not believe, देखिए यहाँ कह रहा है डज नॉट बिलीव। जो बिलीव करता है उसे तो, उसे तो आप थीस्ट कहते हैं ना। थीस्ट मतलब बिलीवर होता है ना, उसे आप थीस्ट कहते हैं। जबकि जो बिलीव नहीं करता उसे क्या कहेंगे आप, एथीस्ट। उसके आगे हम ए लगा देते, A T H E I S T, atheist, ये हो जाएगा, ठीक है ना। और नेक्स्ट ऑप्शन प्राइस्ट दिया हुआ है। प्राइस्ट कौन होता है? एक रिलीजियस लीडर होता है जो रिलीजियस, जो रिलीजन से रिलेटेड रिचुअल्स को फॉलो करता है और उसके पास वो ऑथराइजेशन होती है, वो चीज़ों को कराता है। तो इसको इंग्लिश में कैसे कहेंगे आप? A religious leader authorised to perform sacred rituals in a religion. Monk, monk आपको पता होगा, मॉन्क वो होते हैं जो अक्सर करके मठ में रहते हैं, जो लगभग जो दुनियावी चीज़ें छोड़ चुके होते हैं, वर्ल्डली लाइफ लेफ्ट कर चुके होते हैं। तो a person who devotees their life to religious service.
Often living in a monastery, तो मॉन्क मोनेस्ट्री में रहते हैं, बिलीवर जो विश्वास करता हो, जो भरोसा करता हो, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आया है रेक्टिफिकेशन से। देखिए पहले दो चीज़ आता था, एक एरर से आता था, दूसरा सब्सटीट्यूशन से। अब एक नया सेगमेंट यहाँ वो हुआ है रेक्टिफिकेशन, मतलब कह रहा है कि if there is no need to rectify it select no rectification needed. चलिए अब पहले हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं। कह रहा है कि you are the beautiful women I have ever seen. You are the beautiful women, आपको पता होगा अगर आप सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करते हैं, you are the most beautiful, most beautiful, ठीक है ना, अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो इसका मतलब यही हुआ कि आपसे सुंदर कोई नहीं, आपसे ज़्यादा सुंदर आज तक मैंने देखा ही नहीं। तो वहाँ यही कह रहा है, यहाँ यही कह रहा है कि I have ever seen. अगर ये इवर का यूज़ यहाँ कर दे रहा तो इसका मतलब ये हुआ कि शायद ही, मतलब ना के बराबर चांस है कि उसने कभी देखा ही नहीं। और यहाँ रेक्टिफिकेशन करना है तो देखिए ब्यूटीफुल का हम क्या कर देंगे, मोस्ट कर देंगे, मोस्ट ब्यूटीफुल मतलब आपसे अधिक सुंदर आज तक मैंने किसी को देखा ही नहीं, क्योंकि यहाँ, यहाँ इंसिस्ट कर दिया ना बात को, I have ever seen, शायद ही मैंने कभी देखा हो, ठीक है ना। तो यहाँ क्या रेक्टिफाई कर देंगे, यू आर द ब्यूटीफुल, कि यहाँ आप करेंगे you are the most beautiful women I have ever seen. तो इसका ध्यान रखिएगा, अगर इवर आ गया तो वहाँ सुपरलेटिव डिग्री लगनी है हर हाल में। It's okay, I hope आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट स्लाइड, क्वेश्चन नंबर थ्री है, ईडियम दिया हुआ है, पूछ रहा बाय फेयर मीन्स और फाउल, ठीक है ना। और मैं आपको बता दूं जितने भी मैं कम्युनिटी पोस्ट पर क्वेश्चन डाल रहा हूँ लगभग उसमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है और कमेंट भी नीचे आ रहे हैं कि सर इसी बार ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो रिप-, लगातार वो सब कंटिन्यूस रिपीट हो रहा है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ मैं डाल रहा हूँ तो तभी क्वेश्चन आ रहे हैं, मैं बस आपको प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस करा रहा हूँ, वो प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है करना, ठीक है ना। बाय फेयर मीन्स और फाउल, मतलब ये कह रहा है कि आ, फेयर मीन्स क्या होता है, मतलब अच्छी तरीके से, जबकि फाउल होता है इसका जस्ट अपोजिट, बुरी तरीके से, ठीक है ना। तो देखिए इससे क्या सेंस निकलेगा, टू वर्क विदाउट प्लानिंग नहीं, to find difficulty in completing some work नहीं, यहाँ अच्छे बुरी बात ही नहीं है। देखिए ये option, to get one's way with honesty और डिसऑनेस्टी, देखिए यहाँ अच्छे बुरी बात हो रही है, एक बार ऑनेस्टी कह रहा है फिर डिसऑनेस्टी कह रहा है, ठीक है ना। इसको होल्ड करते हैं, कह रहा है to provoke someone into quarrelling नहीं, तो यहाँ मी फे, फेयर और फाउल की बात आ रही ना, तो वहीं पर fair means honesty, foul means dishonesty, ये आपका हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, to get one's way without honesty, with honesty और डिसऑनेस्टी। आई होप आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, एरर से पूछा गया है।
सेंटेंस दिया हुआ है my younger daughter Kanu prefer dark chocolate to yogurt. देखिए थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, बट मैंने आपको कहा था सबसे पहले एरर में आपको क्या फाइंड आउट करना है, सबसे पहले टेंस फाइंड आउट करना है, फिर उस सब्जेक्ट एंड वर्ब, वर्ब एग्रीमेंट आपको चेक करना है, उसके बाद आपको अदर चीज़ों पर ध्यान देना है। तो टेंस क्या दिया हुआ है, सारे प्रेजेंट टेंस में लिखे हुए हैं। आप प्रेजेंट टेंस में सब्जेक्ट, उसके बाद सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट चेक करिए। ये क्या करा, माई यंगर डॉटर, मेरी जो सबसे छोटी बेटी है, मेरी जो सबसे छोटी पुत्री है, ठीक है ना, कानू, जिसका नाम कानू है, तो कानू क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है यार भाई मेरे, सिंगुलर सब्जेक्ट है। सिंगुलर सब्जेक्ट हमेशा क्या रिफर करता है, सिंगुलर वर्ब। तो प्रिफर यहाँ क्या है, प्लूरल वर्ब। तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। यहाँ क्या आना चाहिए, कानू प्रिफर्स, यहाँ एस लगा होना चाहिए, ठीक है ना। My younger daughter Kanu prefers dark chocolate to yogurt. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, कह रहा है choose the sentence that contains an error. ऐसा सेंटेंस आपको चारों में से चूज करना है जिसमें एरर हो, ठीक है ना। I saw a movie that was directed by Steven Spielberg, ठीक है। She is the only person who can solve this difficult math problem, ठीक है। He is an lawyer who works for a prestigious law firm. ये बताइए ए एन का यूज़ कहाँ किया जाता है? ए एन का यूज़ मैं बताऊं आपको तो एन का यूज़ हमेशा वॉवेल साउंड के पहले किया जाता है, ठीक है ना। ए लॉयर होना चाहिए, जबकि यहाँ एन का यूज़ किया गया, ए लॉयर। I hope आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है ना। बाकी सब ठीक है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, एरर से ही पूछा गया है। कह रहा है Ishita will playing tennis for her favourite team. Ishita अपने टीम के लिए, इशिता अपने जो उसकी फेवरेट टीम है टेनिस की, उसके लिए खेलेगी। ये बताओ फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का रूल क्या होता है? पहले तो शैल विल के साथ जो है वी वन का यूज़ करते हैं। अगर फ्यूचर कंटिन्यूअस हो रहा तो शैल बी विल बी के साथ हम V one plus I N G का यूज करते हैं। तो यहाँ शैल बी विल बी भी नहीं है प्लस आई एन जी, ठीक है। तो यहाँ क्या होना चाहिए, या तो होना चाहिए Ishita will play tennis for her favourite team, या तो होना चाहिए Ishita will be playing tennis for her favourite team. तो करेक्शन इसी में आपको करना है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, कह रहा इसमें भी आपको सब्स्टिट्यूशन करना है, ठीक है ना। नो सब्स्टिट्यूशन का ऑप्शन नहीं दिया गया है तो सब्स्टिट्यूट आपको करना ही पड़ेगा। कह रहा है he apologised in her silently before he pushed deeper into her thoughts. He apologised in her silently, उसने उससे क्षमा मांग ली जब वो गहरी सोच में जाने ही वाला था, कि वो गहरी सोच में गया ही था, तो उसने उससे पहले उसे चुपचाप से क्षमा मांग ली। तो किससे क्षमा मांग रहा है? ही अपोलोजाइज्ड इन हर क्या होता है यार, इन हर इनअप्रोप्रिएट है, यहाँ ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है। यहाँ क्या होना चाहिए, ही अपोलोजाइज्ड टू हर। और अगर वो यहाँ किसी गलती को मेंशन किया होता कि उसने उसको पीटा है, उसने उसको फंसाया है, अगर वो गलती यहाँ मेंशन होती है तो उसके लिए फॉर का यूज़ करते हैं, ठीक है ना, फॉर का यूज़ करते हैं उस गलती के लिए। He apologised for her mistake, ठीक है ना, कुछ ऐसा होता तो इसके लिए फॉर का यूज़ करते हैं। बट यहाँ जो अप्रोप्रिएट ऑप्शन आपको मिलेगा वो है ही अपोलोजाइज्ड टू हर साइलेंटली। क्यों हुआ आपको मैंने रीज़न बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है, कह रहा select the correctly spelled word. Behaviour बहुत ही सिंपल है यार, ये तो क्लास एट्थ का स्टूडेंट भी कर देगा। बिहेवियर इनकरेक्ट, बिहेव, पहले आपको बिहेव लिखना है, बिहेव ये हो गया। बिहेव अगर सिंगल लिखेंगे तो उसके आगे ए भी लगता है, बट यहाँ एक, एक यहाँ आपको आई का यूज़ कर देना, प्लस आवर लिख देना, ओ यू आर आवर मतलब हमारा, तो बिहेवियर ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, सिनोनिम पूछा है ऑब्वियस का। तो ऑब्वियस का सिनोनिम क्या होता है? ऑब्वियस का सिनोनिम होता है क्लियर। ऑब्वियस मतलब बिल्कुल साफ सुथरा, ठीक है ना, जिसे हम कहते हैं एविडेंट या प्लेन। इसका अदर सिनोनिम हो जाएगा एविडेंट। मर्की क्या है? मर्की मीन्स होता है बहुत ही रहस्यमयी टाइप का, अस्पष्ट, जिसे हम कहते हैं क्लाउडी, क्लाउडी ऑब्सक्योर, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। एम्बिगुअस, एम्बिगुअस मीन्स वही है अनसर्टेन, अनिश्चित, जिसके मतलब एक से अधिक कुछ हो। जैसे आप किसी चीज़ का, आपने कोई क्वेश्चन पूछा उसके पास एक से अधिक आंसर हो उसका, तो वो क्या हो गया, एम्बिगुअस हो गया, वेग आसपास इसका भी होगा, अनसर्टेन, अनिश्चित। ओपेक मीन्स नॉट ट्रांसपेरेंट और हार्ड टू अंडरस्टैंड, ये हो गया ओपेक। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, ईडियम दिया हुआ है, आपसे उसकी मीनिंग पूछ रहा है, as phony as a three dollar bill, as phony as a three dollar bill, something that is attractive, something that is genuine, something that is discussing, something that is fake. अब ये बताओ, किसी ने फ़ोन किया और आपसे बोला कि मेरे पास तीन डॉलर की बिल है। अब यार डॉलर क्या होगा, डॉलर या तो उसने फर्जी प्रिंट किया होगा, पैसे की बात जहाँ आती है तो वहाँ फर्जीवाड़ा की बात आती है, ऐसे याद रखिए। तो उसने फ़ोन पर तीन डॉलर बिल की बात की जो कि वो फर्जी था पूरी तरीके से, तो क्या हो जाएगा, समथिंग that is fake, ये आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है कि फिलर से पूछा है, इसमें आपको अप्रोप्रिएट फिलर फिल करना है। They are going to give me a lovely present but I can't dash what it will be. वो मुझे जो है एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही प्यारा सा उपहार देने जा रहे हैं, ठीक है ना। To give me a lovely present but I can not, but वो क्या नहीं कर सकता, व्हाट इट विल बी, वो क्या नहीं कर सकता, गिव दे सकता, देने की बात कहाँ की, दे तो अगला रहा है उसको ना, जिस्ट ये तो हो नहीं सकता, गेस, गेस्ट, गेस्ट मेहमान के यहाँ कोई बात नहीं, वो गेस करने की बात कर रहा है कि वो मुझे बहुत ही बेहतरीन प्रेजेंट देने जा रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन गिफ्ट देने जा रहे हैं, जिसको मैं गेस भी नहीं कर सकता कि यह क्या हो सकता है या क्या होगा, ये इसमें कहना चाह रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा कह रहा है select the incorrectly spelled word.
इंपॉर्टेंट, मेंटेनेंस, फ्रेंड, रिदम। तो सारी की स्पेलिंग सही है, मेंटेनेंस की स्पेलिंग यहाँ इनकरेक्ट है। मेंटेनेंस में हमेशा यहाँ पर एक यहाँ ई आता है, M A N T N A N C E maintenance, M A I N T E N A N C E maintenance हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, सिनोनिम से आया हुआ है, डिटरमाइन का आपको सिनोनिम पूछ रहा है। तो डिटरमाइन मीन्स क्या होता है? सबसे पहले ऑप्शन देखिए, फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल मीन्स होता है प्लाएबल या एडॉप्टेबल, जो उस चीज़ में ढल जाए आराम से। फेमस मीन्स रिनोन्ड या वेल नोन, जिसे बहुत ही प्रसिद्धि हो, ठीक है ना। डिसिसिव मीन्स होता है रिजोल्यूट या अनवेवरिंग, ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका, दृढ़ निश्चय जो किया हो, रिजोल्यूट, अनवेवरिंग, डिसिसिव, ठीक है ना। एलिवेटेड, एलिवेटेड मीन्स होता है बहुत ही सुपीरियर टाइप का, या लॉफ्टी इसे कह सकते हैं आप, L O F T Y lofty, ये हो जाएगा डिटरमाइंड। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यहाँ कह रहा है कि select the most appropriate synonym of the underlined word. एक सेंटेंस आपको दिया है, उसमें एक वर्ड अंडरलाइन किया गया, उसका सिनोनिम आपको बताना है। कह रहा है Ray was cynical about love, Ray was cynical about love. Cynical means क्या होता है, चलिए पहले ऑप्शन समझते हैं। प्रोलिफिक, प्रोलिफिक मीन्स होता है प्रोडक्टिव या फ्रूटफुल, प्रोडक्टिव या फ्रूटफुल, ठीक है ना, जो उपजाऊ हो या बहुत ही लाभकारी हो। ओबीज मतलब होता है मोटापा टाइप का, फैट या ओवरवेट। ट्रस्टिंग मीन्स होता है गुलिबल या क्रेडुलस। वहीं पेसिमिस्टिक मीन्स होता है निगेटिव या डिस्ट्रस्टफुल। तो साइनिकल वही होता है, Ray was cynical about love, वो बहुत ही निगेटिव है प्यार को लेकर, बहुत ही डिस्ट्रस्टफुल है। ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारा, कह रहा द कंपनी, इसमें रेक्टिफाई करना है आपको, एक वर्ड दिया है उसी के चार ऑप्शन दिए, उसमें करेक्ट स्पेलिंग ढूंढ कर आपको लिखनी है। तो सबसे पहले सेंटेंस हम नहीं पढ़ते हैं, क्वेश्चन डायरेक्ट देखते हैं। तो क्वेश्चन आयर की स्पेलिंग, ये इसी शिफ्ट, ये इसी एग्जाम में एक बार और पूछा जा चुका है, समझ लीजिए क्वेश्चन एक ही एग्जाम में रिपीट हो चुका है। तो मैंने बताया था आपको सबसे पहले Q U E S T I N question लिख लेना है, ठीक है ना। फिर एयर की स्पेलिंग लिख देनी है, ए I R E लगा देना है, क्वेश्चन आयर, ठीक है ना, डबल एन रहेगा यहाँ पर, इसको ध्यान दीजिएगा, Q U E S T I O double N A I R E, questionnaire. Next question number sixteen है हमारा, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से दिया हुआ है। कह रहा है a person who feeds on human flesh, a person who feeds on human flesh, इसको क्या कहते हैं, कैनिबॉल कहते हैं। कैनिबॉल मीन्स वही होता है जैसे फ्लेश ईटर हो गया या मैन ईटर हो गया, नरभक्षी जिसे कहते हैं आप। कार्निवोर क्या होता है, कार्निवोर मीन्स होता है an animal that primarily eats meat, जिसे हम प्रीडेटर कहते हैं या मीट ईटर कहते हैं। नड्ज, नड्ज मीन्स होता है हल्का सा धक्का देना, इसका कोई सेंस नहीं बनता इस ऑप्शन में, जिसे हम jostle, J A J O S T L E jostle या फिर पुश कहते हैं, हल्का धक्का देना।
ओमनीवोर, ओमनीवोर मीन्स होता है सर्वाहारी, जो मांस भी खाता हो या पौधे भी खाता हो, जिसे हम कहते हैं ऑल ईटर, जनरलिस्ट, ठीक है ना। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। 70 नंबर का क्वेश्चन इंप्रूवमेंट से आया हुआ है या सब्स्टिट्यूशन से आया हुआ है। अब कह रहा कि larger emissions of greenhouse gases lead to higher concentrations in the atmosphere. अब देखिए, सबसे पहले मैं, मैंने बताया था आपको टेंस चेक करना है, तो इसमें टेंस जो है अप्रोप्रिएट है, ठीक है ना, प्रेजेंट की बात कर रहा है। अब इसके बाद सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट चेक करना है। Larger emissions of green house, तो लार्जर एमिशंस यहाँ पर क्या है, इसका सब्जेक्ट हो गया, और इसका वर्ब क्या है, lead, of greenhouse gases lead. तो ये लार्जर एमिशंस के अकॉर्डिंग वर्ब भी यहाँ अप्रोप्रिएट आया हुआ है, ठीक है ना, टू हायर कंसंट्रेशंस। अब देखिए इसमें क्या वो करना है, सब्स्टिट्यूट करना है। Lead to higher concentrations in the atmosphere, leaded, leaded कुछ होता ही नहीं है, leaded to higher concentration, have led, तो यहाँ have led होना चाहिए था। अगर present perfect tense has have आ रहा तो have led होना चाहिए था to higher concentration. Is lead to higher concentrations, is lead क्यों, is lead क्यों आएगा, is leading to higher concentration, ठीक है ना। तो यहाँ correct option no substitution required होगा। वो क्यों, क्योंकि देखिए जैसे आपने एक चीज़ पढ़ा होगा, अगर यहाँ करेक्शन करना होता, अगर उसने चार पार्ट में दिया होता तो एक चीज़ आपने पढ़ा होगा, the more I read the more I grow, मतलब अगर जो दो चीज़ पैरेलल इंक्रीज हो रही है, जैसे मैं जितना पढ़ूँगा मैं उतना आगे बढ़ूँगा, the more I learn the more I go. तो जब दो चीज़ें पैरेलल इंक्रीज होती हों तो वहाँ कंपैरेटिव डिग्री के पहले हम दा का यूज़ करते हैं। वैसे तो सुपरलेटिव डिग्री के साथ करते हैं, बट एक केस ऐसा भी है कि जब हम कंपैरेटिव डिग्री के साथ भी दा का यूज़ करते हैं। तो अगर यहाँ the larger, the more larger emissions of green house, तो यहाँ पर the more lead to higher, या ऐसे भी हो सकता है the larger emissions the higher concentrations. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ हम चलते हैं। ईडीएम से आया हुआ है, कह रहा है कि Ramesh always blows his own trumpet. Ramesh खुद का ही पिपीरी बजाता रहता है, खुद का ही भोपू बजाता रहता है। तो blow his own trumpet means क्या होता है, प्रेजेज हिमसेल्फ, और स्वयं की प्रशंसा करता रहता है। क्रिटिसाइज नहीं हो सकता, डज हिज ओन वर्क नहीं, डिपेंड्स ऑन द अदर नहीं, ये रॉन्ग हो जाएगा। ये आपका ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ हम चलते हैं। यहाँ भी ईडीएम से पूछा गया है, आप सीधा ईडीएम को पढ़िए, ऑन क्लाउड नाइन, इसका मतलब होता है वेरी हैप्पी। कोई नौवें आसमान पे, हम लोग तो सातवें आसमान पे हम लोग की खुशी रहती है, लेकिन किसी कोई अगर नौवें आसमान पे चला गया समझ लीजिए वो बहुत खुश है, ठीक है ना। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से आया हुआ है, कह रहा कि an examination of a body after death. Death के बाद जो बॉडी का एग्जामिनेशन होता है, तो आपने अक्सर न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा, अक्सर मीडिया रिपोर्ट्स में देखे होंगे तो उसकी डेड बॉडी जो है पोस्टमार्टम के लिए गई है, तो वही यहाँ पोस्टमार्टम दिया हुआ है। इसके स्पेलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पोस्टमार्टम के इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड भी पूछा जाता है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। अब हम क्लोज टेस्ट की तरफ चलते हैं। कंप्रहेंसिव पार्ट हमारा आ गया है। सबसे पहले क्लोज टेस्ट में मैंने बताया था कि अच्छे से आपको रीड करना है, ठीक है ना, जल्दबाजी नहीं करनी किसी भी तरीके की। कह रहा one of the dash tragedies is seeing someone with the incredible talent get dash because he or she lacks some basic skills dot, ठीक है ना, फुल स्टॉप हो गया। This book dash the number one reason because the number one reason executives derail and it provides extremely helpful tools to operate in the fast-paced, result-oriented environment. I am impressed by how insightful, dash, well-organized and focused it is. It will surely help one several difficult situations. मतलब यहाँ एक ट्रेजेडी की बात की जा रही है, वो ट्रेजेडी किस संदर्भ में, किस कॉन्टेक्स्ट में कहा जा रहा है, वो ट्रेजेडी इस संदर्भ में कहा जा रहा है कि किसी के पास जो अविश्वसनीय जो टैलेंट होता है, जो उसके अंदर की योग्यताएं होती है, जो वो प्राप्त करता है, वो नहीं देखा जा सकता, या वो उसकी जो टैलेंट है वो बहुत ज़्यादा ऊंचाइयों तक नहीं पहुंच सकता, क्योंकि उसके अंदर थोड़ी बहुत कुछ बेसिक स्किल्स की कमी रह जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ क्या हो जाएगा, वन ऑफ the, the के बाद हमेशा हमने बताया था, अगर यहाँ देख रहे हैं आप मोर ग्रेट ग्रेट ग्रेटर, तो द के बाद हमेशा सुपरलेटिव डिग्री का 99% केस में यूज होता है। तो ये हो जाएगा one of the greatest tragedies is seeing someone with incredible talent get. Filler number 2 के लिए हम नेक्स्ट पे चलते हैं। With incredible talent get uplifted, uplifted means होता है उत्साहित करना, एलिवेटेड या इंस्पायर करना, ठीक है ना। डैमेज्ड मीन्स होता है क्षतिग्रस्त कर देना, बिल्कुल ब्रोकन या रेस्ट। चैनलाइज्ड, चैनल देखिए यहाँ अब इसको कैसे आप एक टैकल करेंगे, यहाँ डिरेल ऑप्शन करेक्ट दिया हुआ है और यहाँ पर आप देखेंगे जब पैसेज आप रीड कर रहे थे तो यहाँ पर एक जगह आपको डिरेल का ऑप्शन भी दिया गया है, ये देखिए डिरेल, तो इससे आप समझ सकते हैं ये डिरेल के ही रेफरेंस में बात कर रहा है, अगर यहाँ का ऑप्शन में दे तो इस तरीके से आपको रीड करना है। अगर आपको एक वक्त मीनिंग भी नहीं आ रही एग्जैक्ट तो आप यहाँ से इसको एकदम एग्जैक्ट वेरीफाई कर सकते हैं। डिरेल्ड मीन्स क्या होता है, डिरेल्ड मीन्स होता है किसी चीज़ का क्षतिग्रस्त हो जाना या किसी चीज़ को देरी लगा देना, तो ये डिरेल्ड के अंतर्गत आता है। चैनलाइज्ड, चैनलाइज्ड मीन्स होता है प्रवाहित करना, या रूटेड होता है या डायरेक्टेड होता है, ठीक है ना। तो one of the greatest tragedies is seeing someone with incredible talent get because get derailed because he or she lacks some basic skill. This book, कौन सी बुक, this book.
डिमीन्स मतलब क्या होता है? डिमीन्स मीन्स होता है अपमानित करना या डिग्रेड करना या ह्यूमिलिएट करना। डिवोर्स मीन्स होता है ग्रहण करना या कंज्यूम करना या गोबल्स करना। एड्रेसेस मीन्स किसी को एड्रेस करना, नेग्लेक्ट्स। दिस बुक, ये बुक क्या करती है? Addresses the number one reason executive derail and it provide extremely helpful tools to operate in a fast paced result oriented environment. ये आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट 24 क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जिसमें हमें फोर्थ नंबर का फिल करना है। कह रहा है I am impressed by how insightful, high insightful means होता है बहुत ही डेप्थ थिंकिंग करने वाला, ठीक है ना। इनस्पाइटफुल भी इसको कह सकते हैं आप, मतलब ही बहुत ही अच्छे विचारों वाला। I am impressed by how insightful sophisticated, sophisticated means होता है क्या? एडवांस्ड या कल्चर्ड, जिसे उन्नत कहते हैं हम। पेसिमिस्टिक मीन्स होता है निराशावादी, जिसे निगेटिव कहते हैं या ग्लूमी कहते हैं। कम्बरसम मीन्स होता है गैर कुशल, जिसे हम बल्कि या क्लमजी कहते हैं। जबकि बुक की बात हो रही, बुक तो पढ़ी जाती है ना, तो दिस बुक तो पढ़ी जाती है, तो यहाँ रीडेबल तो होगा ही, प्लस यहाँ से आप सेंस लगा सकते हैं इसका। ये फोर्थ ऑप्शन के होगा। I am impressed by how insightful, readable, well organised and focused it is. It will surely help one dash condemn. Condemn means क्या होता है? निंदा करना किसी चीज़ की, सेंसोर या डिनाउंस। सॉल्वेज, सॉल्वेज मीन्स होता है किसी चीज़ को बचाना, ठीक है ना, रेस्क्यू करना। रिजेक्ट मीन्स होता है रिफ्यूज कर देना। डिस्करेज मीन्स होता है हतोत्साह करना, ठीक ना। It will surely help one salvage several difficult situation, मतलब अब अगर ये डिफिकल्ट सिचुएशन की बात कर रहा है तो कोई डिफिकल्ट सिचुएशन में पड़ेगा तो ये बिल्कुल ही हेल्प करेगा, किससे? उसको बचाने का हेल्प करेगा, रेस्क्यू करने का हेल्प करेगा। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। ऐसे और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ daily back to back quizzes चल रही है। कम्युनिटी पर मैं यूट्यूब पर भी डेली क्विजेस अपलोड कर रहा हूँ, पर आवर क्विजेस जा रही हैं, और भी जितना मुझसे हो पा रहा है मैं कंटेंट आपको प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ। SSC CGL की सीरीज़ भी चल रही है, बहुत सी चीज़ें आपको इस चैनल से मिलने वाली है। अगर आप SSC CGL, MTS, CPO, steno, CHSL या अदर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें ENGLISH एक अहम इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो उसके लिए ये चैनल आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.